हेलो एवरीवन, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है Studycoach91 YouTube channel में। दोस्तों आज का ये वीडियो UP Scholarship को लेकर के मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सभी का सभी डाउट क्लियर किए जाएंगे जो कि दोस्तों ऑफिसर के थ्रू बताई गई है और ये मुझे अपडेट मिली है एक न्यूज़ की वेबसाइट से, ठीक है। तो आप सभी लोगों को यार पूरा लाइव प्रूफ के साथ दिखाया जाएगा। मैं आपको बता दूं कि जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या क्या डाउट आप लोग की क्लियर होने वाली है कि जिन भी स्टूडेंट्स का अभी तक भाई डिस्ट्रिक्ट से स्कॉलरशिप वेरीफाई नहीं किया गया है उन लोग की कब तक जो है वेरीफाई होगी, और जिन स्टूडेंट्स का वेरीफाई हो गया है या फिर अभी नहीं हुआ है उन लोगों की स्कॉलरशिप जो है कब तक बैंक में आ जाएगी, यानी कि स्कॉलरशिप आने की लास्ट डेट वगैरह। तो आप सभी लोग यार इस वीडियो के साथ पूरा एंड तक बने रहिएगा और भी बहुत सी जानकारी आप लोग को मिलेंगी जो कि ऑफिसर के थ्रू बताएगी। दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि इस वेबसाइट पे ये न्यूज़ अवेलेबल है, यहाँ पर देख सकते हैं news nation TV dot com से ये न्यूज़ आ रही है, ठीक है। पूरी बातें आप लोगों को भाई अच्छे तरीके से बताई जाएगी। दोस्तों मैं इसका स्क्रीनशॉट लेकर के इसकी वेबसाइट से फिर पीडीएफ बना करके आप लोगों को वीडियो को दिखा रहा हूँ। ये मत सोचिएगा आप लोगों की कि ये फेक है, ठीक है, क्योंकि भाई अगर मैं डायरेक्ट वेबसाइट से दिखाता तो आप लोगों को अच्छे तरीके से दिखाई नहीं देता, जैसा कि आप लोगों को पता है ऐड वगैरह का प्रॉब्लम होता है, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों अगर
मेन हेडिंग देखें तो मेन हेडिंग दी गई है UP Scholarship स्टूडेंट्स के अकाउंट में 31 मार्च तक आ जाएगा छात्रवृत्ति, बस करना होगा ये काम, ठीक है। देखते हैं इसमें पूरी जानकारी क्या दी गई है। पहली बात तो यहाँ पर आप लोग देख लीजिए अपडेटेड डेट है, यानी कि कब जो है इसको पोस्ट किया गया है, 6 मार्च 2022 को रात में जो है दस बज के सात मिनट उनसठ सेकेंड पर, ठीक है। तो दोस्तों देख लेते हैं इसकी मेन हेडिंग तो हमने आप लोगों को बता दिया। इसके बाद में UP Scholarship को लेकर उत्तर प्रदेश के स्टूडेंट्स के लिए बड़ी खबर सामने आई है। इन स्टूडेंट्स के बैंक अकाउंट में कब स्कॉलरशिप आएगी इसे लेकर गुड न्यूज़ सामने आई है। दोस्तों देखते हैं नई दिल्ली UP Scholarship 2022। UP Scholarship को लेकर उत्तर प्रदेश के स्टूडेंट्स के लिए बड़ी खबर सामने आई है। इन स्टूडेंट्स के बैंक अकाउंट में कब स्कॉलरशिप आएगी इसे लेकर गुड न्यूज़ सामने आई है। भाई यही वाक्य तीन बार पढ़ चुके हैं, ठीक है, फिलहाल कोई नहीं। आर्थिक रूप से कमजोर बच्चों की शिक्षा की आर्थिक तंगी को दूर करने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार स्कॉलरशिप स्कीम चलाती है। इसके तहत स्टूडेंट्स को पढ़ाई करने के लिए आर्थिक मदद दी जाती है। ऐसे में इस साल भी यूपी के लाखों विद्यार्थियों ने स्कॉलरशिप फॉर्म भरा है, लेकिन उन्हें अब स्कॉलरशिप आने का इंतजार है। यहाँ पर छात्रवृत्ति है, लेकिन मतलब एक ही है, चाहे स्कॉलरशिप बोलो या फिर छात्रवृत्ति बोलो, ठीक है। नेक्स्ट इसमें बताया गया स्कॉलरशिप विभाग ने स्टूडेंट्स के यूपी छात्रवृत्ति के लिए स्टेटस जारी कर दिया है।
ऐसे में स्टूडेंट्स अपने UP Scholarship का स्टेटस ज़रूर चेक कर ले। भाई दोस्तों, आप लोग कैसे स्टेटस वगैरह चेक कर सकते हो और आप लोगों को पता भी है कि स्टेटस वगैरह जारी हो चुका है, ये मैंने पहले भी बता चुका है, ठीक है। तो इसमें ये बातें बताई जा रही है। उसके बाद में UP Scholarship status में जब भी कई स्टूडेंट्स का डिस्ट्रिक्ट वेलफेयर ऑफिसर से वेरिफिकेशन नहीं हो पाया है, मतलब अभी तक डिस्ट्रिक्ट स्कॉलरशिप कमेटी की तरफ से स्टूडेंट्स का UP Scholarship status पेंडिंग में है। दोस्तों ये कई स्टूडेंट्स के साथ में प्रॉब्लम है कि अभी उनकी स्कॉलरशिप जो है डिस्ट्रिक्ट से वेरीफाई नहीं हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें बताया गया, आइए हम आपको बताते हैं कि डिस्ट्रिक्ट वेलफेयर ऑफिसर की ओर से आपका UP Scholarship status कब सत्यापन किया जाएगा, यानी जिन भी स्टूडेंट्स का भी डिस्ट्रिक्ट से पेंडिंग में है उन लोगों का कब वेरीफाई किया जाएगा। तो समाज कल्याण विभाग के अधिकारियों का कहना है कि 10 मार्च तक सभी विद्यार्थियों का स्टेटस वेरीफाई हो जाएगा। दोस्तों आज हो गया 7 मार्च और यहाँ पर दोस्तों अपडेट आ रही है कि समाज कल्याण विभाग के अधिकारियों का कहना है कि 10 मार्च तक सभी विद्यार्थियों के स्टेटस जो है वो वेरीफाई हो जाएंगे। 10 मार्च के बाद सभी विद्यार्थियों का वेरीफाई स्टेटस शो होने लगेगा, ठीक है। तो आप सभी लोग भाइयों स्टेटस वगैरह एक बार फिर से चेक कर लीजिए और 10 9 10 मार्च को फिर से चेक जरूर कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद में दिया गया अब बड़ा सवाल यह है कि उत्तर प्रदेश के विद्यार्थियों की छात्रवृत्ति कब आएगी, ठीक है। समाज कल्याण विभाग के अफसरों का कहना है कि 31 मार्च तक सभी स्टूडेंट्स के बैंक खातों में स्कॉलरशिप की राशि पहुंच जाएगी, ठीक है। 31 मार्च डेट नोट कर लीजिए कि 31 मार्च के पहले पहले या 31 मार्च तक आप लोगों की स्कॉलरशिप आपके खाते में पहुंच जाएगी, ठीक है। बताया जा रहा है कि इस बार विधानसभा चुनाव होने की वजह से स्कॉलरशिप की राशि आने में देरी हो रही है। किन वर्ग के विद्यार्थियों को कितनी छात्रवृत्ति मिलेगी, इस पर अधिकारियों ने कहा है कि ये कैटेगरी राज्य सरकार की ओर से निर्धारित की जाती है कि किन कैटेगरी वालों के लिए कितनी स्कॉलरशिप दी जाएगी, ठीक है। ये राज्य सरकार के द्वारा निर्धारित की जाती है। इस न्यूज़ की वेबसाइट पे यही जो है न्यूज़ आप लोगों के सामने आई है, ठीक है, यही पूरी न्यूज़ है। तो दोस्तों आप लोगों को आशा है जानकारी मिल गई होगी और ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर दोस्तों कोई डाउट रहता है तो आप लोग हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और हाँ दोस्तों, जिन भी स्टूडेंट्स का यार सस्पेक्टेड डाटा को शो हो रहा है तो वो स्टूडेंट्स जो है कंटेक्ट करें अपने कॉलेज में या समाज कल्याण विभाग, ठीक है। और जिन भी स्टूडेंट्स का सभी चीज़ें सही हैं वो सिर्फ पेंडिंग में है तो उन लोग वेट कीजिए, 10 तारीख तक, 10 तक हो जाएगा उनका वेरीफाई, ठीक है। फिलहाल ये न्यूज़ पेपर बता रहा है, वैसे हो भी जाना चाहिए, ठीक है। और दोस्तों स्कॉलरशिप कब तक आएगी ये सब बातें भी आप लोग समझ गए कि 31 मार्च तक सभी स्टूडेंट्स के स्कॉलरशिप आ जाएगी। अगर भाई 10 तक सभी का वेरीफाई हो जाएगा तो 31 तक आराम से आ जाएगी, ठीक है। बाकी दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर कोई डाउट रहता है तो आप लोग हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। और वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को भाई कर दीजिएगा लाइक, और अपने दोस्त साथी जो भी हैं उनके साथ में शेयर करने का मन होगा तो कर दीजिएगा। बाकी मिलते हैं फिर हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय, जय हिंद।